हेलो बच्चों, नमस्कार सभी को, स्वागत आप सभी का commerce and fun पर, जहां टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो basic terms lecture 1 already upload कर चुका हूं, नहीं देखा तो जाकर देखो, क्योंकि ये है हमारा basic terms lecture number 2। भाषा एक करनी है बाबू, आपको और मेरे को अपनी भाषा एक करनी है, Basic Terms सीखने हैं। लेक्चर 1 अभी तक नहीं देखा तो पहले आपको वो जाकर देखना पड़ेगा। वहां पर हमने शुरू किया था अपना एक नया धंधा जिसको कहते थे हम चाय फाई कैफे। एक एग्जाम्पल, एक हमने हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल क्रिएट किया था जहां से हम समझ पा रहे हैं अपनी Basic Terms. और Basic Terms में अभी तक हमने 3 पिलर्स के बारे में बात कर ली थी, that is capital, liability and assets. Liability के भी एग्जाम्पल्स और उनके टाइप सीख लिए थे, कैपिटल के भी एग्जाम्पल हमने बात की थी कि वो हाईली फ्लक्चुएटिव होती है, और एसेट्स के एग्जाम्पल्स और उसके टाइप्स भी हमने tangible, intangible, non current, current, everything. तो ये 3 पिलर्स हम लोगों ने सीख लिए थे। आज हमारी शुरुआत होगी Basic Terms लेक्चर 2 से, लेकिन जैसा कि मैंने आपको वादा किया था कि आपके जितने भी डाउट्स होंगे वो जो अच्छे डाउट्स हैं, देखो अब डाउट तो बहुत सारे होते हैं। अब एक, एक डाउट ऐसा भी आया था कि सर आप डेटर और क्रेडिटर के बारे में बताओ। बेटा वो तो भी मैंने पढ़ाया ही नहीं, ठीक है ना, लेकिन कुछ डाउट्स के मैंने ऑलरेडी स्क्रीनशॉट्स ले लिए हैं, तो उसको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे आने वाले 5 मिनट में, और फिर इस लेक्चर को हम शुरुआत करेंगे। तो पहला बहुत बढ़िया डाउट है, ये सुपर फास्ट 777 बच्चे ने बताया, ये पूछा है कि when you say that non current asset come under tangible and intangible, but sir tangible things which have a physical existence, let's suppose a pen, and we had a business and we are selling it, then it's a current asset. Got it? Then sir, how can be a non-current asset be tangible or intangible? बच्चे का कहना यह है कि सर सिर्फ नॉन करंट एसेट ही टेंजिबल और इंटेंजिबल क्यों होते हैं? देखो बेटा, नॉन देखो करंट एसेट्स के अंदर हमारे सबसे पहले एग्जांपल हमने बात की थी जिस चीज का हम व्यापार कर रहे हैं, ठीक है ना। जैसे आपने बोला एक स्टेशनरी वाले बंदे के लिए पेन जो होगा वो एक करंट एसेट होगा, और वो करंट एसेट भी सर टेंजिबल ही है, मैं मानता हूं, मैं मानता हूं। लेकिन एज पर हमारी accountancy के रूल्स एंड रेगुलेशन सिर्फ नॉन करंट एसेट ही टेंजिबल और इंटेंजिबल में आता है। लेकिन अगर आप ये बोलते हो कि सर मेरा जो करंट एसेट है उसमें जो गुड्स हैं क्या वो टेंजिबल होंगे? हाँ वो टेंजिबल होंगे, वो बिल्कुल टेंजिबल होंगे। लेकिन अगर हम टेंजिबल एसेट के बारे में बात करते हैं तो वो by default non current asset को रिप्रेजेंट करता है और कुछ भी नहीं, ठीक है ना। दूसरा एक बच्चे ने पूछा हुआ है कि सर कैपिटल और नेटवर्थ में डिफरेंस क्या है, ये आप अगले लेक्चर में प्लीज बता देना। ये यूजर जी के ऐसा कुछ एक नाम है। तो बेटा मैंने आपको बताया था ये सिनोनिम है, ये क्या है? सिनोनिम। अगर हम बात करें, देखो कैपिटल का ये सिनोनिम है, कैपिटल को हम ओनर्स इक्विटी भी कहते हैं और कैपिटल को हम नेट वर्थ भी कहते हैं, जस्ट सिनोनिम है। आप कैपिटल वर्ड यूज नहीं करना चाहते तो yes you can use owners equity, yes you can use net worth. I hope आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। उसके बाद कह रहे हैं sir capital is the amount invested in business.
बट ये अमाउंट तो एक बारी ही इन्वेस्ट करेगा ना, तो ये बढ़ेगा घटेगा कैसे, प्लीज समझाइए। तो मैंने कहा बेटा देखो, कैपिटल हाईली फ्लक्चुएबल चीज होती है। मैंने अपना ओएसआर एकेडमी ऑफलाइन सेंटर 18,500 कुछ रुपए से शुरू किया था, लेकिन आज वो बहुत बड़ा हो चुका है, वो करोड़ों रुपए का उसका नेटवर्थ हो चुका है। क्यों? आप जब कमाते हो, देखो अब मैंने ऑफलाइन सेंटर से पहले 18,000 लगाया, फिर मेरे को कुछ रिटर्न आने शुरू हुए, बच्चे पढ़ने आए, मैंने उनको पढ़ाया, पैसा आना शुरू हुआ। मैं उसमें से कम पैसा घर लेके गया और ज्यादा पैसा बिजनेस में ही रहने दिया। मैंने और चेयर्स खरीदी, मैंने एसी किया, मैंने एसी खरीदा, मैंने एडवर्टाइज किया, और बच्चे बढ़ने लग गए और पैसा आने लग गया। फिर मैंने ऊपर वाला फ्लोर भी ले लिया, फिर मेरे पास और बच्चे आने लग गए, मैंने और टीचर हायर कर लिए, फिर और पैसा आने, तो धीरे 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 मेरे बिजनेस की नेटवर्थ बढ़ने लग गई। ऑन द कॉन्ट्रेरी ऐसा भी हो सकता है कि मैं चाय फाय कैफे खोल रहा हूँ, कोई ग्राहक ही नहीं आ रहा। पहले तो मैंने बहुत सारा एक एम्पायर खरीद लिया था, मैंने बहुत सारा खलारा मचा दिया था, लेकिन मेरे पास कोई ग्राहक ही नहीं आ रहा। तो धीरे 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 मैंने अपने असेट बेचना शुरू कर दिया। देखो तो नुकसान पे बिकेंगे ना, तो 2 करोड़ रुपए लगाकर आज वो नेटवर्थ मेरी क्या हो गई, कम हो गई। तो capital is highly fluctuable thing, ये आप धीरे धीरे सीखोगे भी न्यूमेरिकल तरीके से। गॉट इट? ठीक है जी। फिर एक कॉमन डाउट था sir, common doubt sir, liability और क्रेडिट में क्या फर्क है? ये 5-7 बच्चों ने पूछा था, लायबिलिटी और क्रेडिट में क्या फर्क है। बड़ा देखो, क्रेडिट, क्रेडिट का मतलब उधार होता है कि कोई भी चीज आप अगर खरीदते हो, आज भी हम सीखेंगे, कैश में खरीदते हो या उधार पे खरीदते हो, तो उधार का इंग्लिश वर्ड होता है क्रेडिट, ठीक है ना। कई बच्चे इसको उस क्रेडिट से भी रिलेट कर रहे थे जो बैंक आपको मैसेज भेजता है, वो भी एक मैसेज था। एक, अ, क्रेडिट का मतलब बच्चे कहते हैं सर तो क्रेडिट और लायबिलिटी में फर्क क्या हुआ? बेटा कोई फर्क नहीं हुआ। देखो अगर आप कोई चीज उधार में खरीद रहे हो, जैसे आप गुड्स उधार में खरीदे हो तो आपने उसको क्रेडिट पे खरीदा, that's an English term, okay, that's an English term. लेकिन अगर आपने उधार में खरीदा तो आपके कंधों पे तो बोझ आ गया ना। आपने बैंक से लोन लिया, आपने बैंक से क्रेडिट लिया, आपने बैंक से डेट लिया। एक ये भी डाउट था सर, डेट और क्रेडिट में क्या फर्क है? डेट, डेट मतलब उधार, क्रेडिट मतलब उधार। लेकिन जो टोटल क्रेडिट है, जो टोटल डेट है, वो आपकी लायबिलिटी है, ठीक है जी। उधार पे 10 लोगों से माल खरीदा, यानी राम से, श्याम से, जया से, लेखा से, सुरेखा से, सुषमा से, सबकी पसंद निरमा से, आपने सबसे सामान खरीद लिया तो ये आपका उधार पे आ गया। सबको बोला सब पे क्रेडिट पे खरीदा, लेकिन जो टोटल अमाउंट क्यूमुलेट हुआ वो आपके सर पे बोझ आ गया, उसको बोलते हैं हम लायबिलिटी, उसको हम बोलते हैं liability. There is very thin line difference between credit and liability. Liability, uh, सारे क्रेडिट को जोड़कर बनती है, ठीक है ना। बाकी अभी और मैच्योरिटी होगी यार, एक ही दिन था अभी तो, ठीक है जी। और एक, ए, एक बच्चे का बहुत प्यारा कमेंट था, वो एक इंफॉर्मेटिव कमेंट मेरे हिसाब से होने वाला है। अब इसको आप प्रमोशनल मत समझना, एक इंफॉर्मेशन है कि बच्चा कह रहा है कि सर आप यहाँ पर थोड़ा सा स्लो पढ़ा रहे हो क्योंकि बहुत लेक्चर टाइम। तो मैंने कहा देखो मैं इसकी स्पीड बढ़ा दूंगा, बिल्कुल बढ़ाऊंगा, ये मैं वादा करता हूँ इसकी स्पीड बढ़ेगी।
बच्चा कह रहा है इससे अच्छा आपको पेड बैच लेकर आ जाना चाहिए। अरे भाई हमारा ऑलरेडी पेड बैच है science and fun, science and fun commerce का ऑलरेडी एक पेड बैच है, डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक डाल दूंगा, आप खरीद सकते हो। 50% ऑफ भी चल रहा है, जाकर आप खरीद लो, वहां पर ऑलरेडी पढ़ाई चल रही है। और आपको बता दूं Basic Terms खत्म हो चुका है, लेकिन उससे आगे नहीं बढ़ाऊं तो वहां पर भी चीजें स्लो ही चल रही है। नया सब्जेक्ट है तो स्लो कराना बहुत जरूरी हो जाता है मेरी जान, ठीक है ना। चलो तो हमने कैपिटल पढ़ लिया था, हमने लाइबिलिटी पढ़ लिया था, हमने एसेट्स पढ़ लिया था, एसेट्स के टाइप पढ़ लिए थे, यस और no, non current assets, current assets, इनके टेंजिबल इनटेंजिबल। आज हमारा जो पहला शब्द है वो है गुड्स, हमने इसके बारे में बात की थी, ठीक है ना। आज हमारा जो पहला शब्द आता है बेटा वो आता है गुड्स। चलो तो शुरू करते हैं आज की क्लास। I think आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे और इसी प्रकार अपने प्यारे प्यारे कमेंट डाउट्स में या आपके जो डाउट्स हैं, आपके जो फीलिंग्स हैं इस चैनल को लेकर, मुझको लेकर, accountancy सब्जेक्ट को लेकर, वो कमेंट में जरूर बरसाया करो। मैं एवरी कमेंट पढ़ता हूं, लगभग सारे कमेंट पढ़ता हूं और कोशिश करता हूं कि मैं यहां पर अच्छे अच्छे डाउट्स लेकर आऊं और ये पूरा साल ऐसे पढ़ाऊंगा, I promise, ठीक है जी। तो गुड्स, गुड्स कुछ नहीं होता बेटा, जिस चीज का व्यापार कर रहे हो, जिस चीज का व्यापार कर रहे हो, जो चीज आप खरीद बेच रहे हो वो आपका गुड होता है। गुड्स यानी जैसे एक आलू वाला एक आलू की रेड़ी लेकर निकला है तो जो आलू पड़े हुए हैं उसके पास वो क्या है, गुड्स हैं। वेजिटेबल वेंडर के पास जितनी सब्जियां लगी हुई हैं वो भी उसका क्या है, गुड है। एक फ्रूट सेलर के पास जितने सब, अ, फ्रूट्स पड़े हुए हैं वो सारे क्या है, उसका गुड है। आप शुक्र बाजार, वीर बाजार, संडे मार्केट में जाते हो तो एक अगरबत्ती वाला साइकिल लेके घूम रहा हो तो सारी अगरबत्तियां जो हैं वो उसका क्या है, गुड है। मैकडोनल्ड्स के लिए जितना भी फूड एंड बेवरेजेस हैं वो सारे के सारे उसका गुड है। चाय फाई कैफे के लिए भी जितने फूड एंड बेवरेजेस हैं सारे के सारे उसका गुड हैं। क्रोमा में जाते हो, विजय सेल्स में जाते हो, जितने भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम है सारे उसका गुड हैं। बात समझ में आ गई? ये सारी की सारी गुड्स होती हैं। Goods are the physical item of trade, जिसका आप ट्रेड कर रहे हो, दैट आर परचेज्ड और मैन्युफैक्चर। कभी कभी हम खरीद के आगे बेच देते हैं, कभी कभी आलू वाला खुद आलू थोड़ा उगा रहा है, वो जाता है जातपुर मार्केट जाता है। अगर आप दिल्ली में रहते हो तो आपको पता है एक होलसेल मार्केट में जाता है, जातपुर मंडी में जाता है, वहां से एक दो बोरी बोरी खरीदता है और वहां पर अपना प्रॉफिट मार्जिन रखकर वो गली में बेचारा मेहनत करता है और वो अपना प्रॉफिट मार्जिन पर बेचता है, ठीक है। ऐसी स्टेशनरी वाला वो खुद थोड़ा डोम्स की पेंसिल बना रहा है, वो खुद थोड़ा आपकी, अ, फेविकोल की उसकी फैक्ट्री है, नहीं, वो क्या करता है, माल खरीदता है अलग अलग वेंडर से और कंज्यूमर को बेचता है। Got it. लेकिन ऐसा भी हो सकता है जैसे चाय फाई कैफे तो रॉ मटेरियल खरीद रहा है और खुद बनाकर बेच रहा है, समझ रहे हो। तो मैन्युफैक्चरिंग भी हो सकती है या आपका रिटेल का काम भी हो सकता है या होलसेलर भी हो सकते हो, आप सिर्फ परचेज करते हो और आगे बेचते हो। To be sold, the term applies to all the item making up the sale और परचेज ऑफ अ बिजनेस। मतलब इसका मतलब यहां पर आपका रॉ मटेरियल भी आ जाएगा और यहां पर आपका फिनिश्ड गुड्स भी आ जाएगा। अगर आप रॉ मटेरियल खरीद रहे हो, समझ लो, तो एक ब्रेड पकौड़े वाला जो ब्रेड खरीद रहा है, बेसन खरीद रहा है, नमक खरीद रहा है, अजवाइन खरीद रहा है, आलू खरीद रहा है, गैस खरीद रहा है, तेल खरीद रहा है, ये सारी की सारी चीजें जो खरीद रहा है वो उसका गुड होगा, रॉ मटेरियल। और इसको वो बनाकर जब ब्रेड पकौड़ों की शक्ल दे रहा है, ब्रेड पकौड़े बना रहा है, तो वो भी उसका क्या हो गया, गुड हो गया। That's raw material and that's finished good, ये ऑल आर goods, all are goods. बात समझ में आ गई? For enterprise dealing in the home appliances, TV, fridge, AC etcetera are the goods. For an stationery वाले बंदे के लिए स्टेशनरी इज द गुड। लेकिन ओएसआर अकेडमी के लिए, science and fun के लिए कोई भी गुड नहीं है, क्योंकि मेरे पास कोई भी फिजिकल आइटम नहीं है। हम तो आपको सर्विसेज दे रहे हैं, हम तो आपको सर्विसेज दे रहे हैं। बात समझ में आ गई है? क्लियर है? चलो, तो goods is very simple thing. अच्छा, जो माल आपका नहीं बिकता उसको आप स्टॉक कहते हो। ये तो आपने ऑनलाइन शॉपिंग करते वक्त भी सीखा होगा। जब भी हम ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं तो वहां पर लिखा आता है इन स्टॉक या out of stock. Blinkit, Zepto, इन हर एक जैसे जैसे अमेजॉन से आप शॉपिंग करते हो तो वहां लिखा आता है इन स्टॉक या out of stock. Got it? तो स्टॉक या इन्वेंट्रीज एक ही बात होती है, सिनोनिम है। फिर मत कहना what is the difference between stock and inventory, एक ही बात है। तो इन्वेंट्री या स्टॉक का मतलब क्या होता है? जो माल अभी आपका बिका नहीं है, the unsold goods on a particular date और time is known as stock. ठीक है जी। एक दुकान में जाते हो आप, एक गारमेंट शॉप में जाते हो, जितनी टी शर्ट्स लगी हुई हैं, जितनी जीन्स लगी हुई हैं, जितने जूते लगे हुए हैं, समझ रहे हो, जितनी निकरें, ट्राउजर, जिम टी शर्ट्स लगी हुई हैं, वो सारी की सारी उसका क्या है? स्टॉक है। जो गोदाम में माल पड़ा हुआ है वो भी उसका क्या है? स्टॉक है। जो चीज अभी नहीं बिकी, बेचने के लिए बैठा हुआ है बंदा, उसको आप बोलते हो स्टॉक। एक फर्नीचर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी, मान लो आप एक फर्नीचर की दुकान में जाते हो जो फर्नीचर बनाकर बेचते हैं, तो वो रॉ मटेरियल खरीदते होंगे, लक्कड़ खरीदते होंगे, कीले खरीदते होंगे, फेविकोल खरीदते होंगे, सनमाइका खरीदते होंगे, टेप खरीदते होंगे, समझ रहे हो, पेंट खरीदते होंगे। तो ये सारी चीजें जो खरीद रहे हैं उसका जो माल पड़ा हुआ है अभी जो तैयार नहीं है, रॉ मटेरियल है, वो भी उसका क्या है? इन्वेंट्री है, स्टॉक है। एक ऐसा माल जो अभी अधूरा तैयार है, सोफा अभी पूरा नहीं बना, जिसको बोलते हैं वर्क इन प्रोग्रेस, वो भी उसका क्या है? इन्वेंट्री है। और जो तैयार माल है, जो शोरूम में लग गया है, पन्नी पैक हो गया है, बस ग्राहक आएगा, पैसे देगा और ले जाएगा, अगर बिकता है तो, तो वो उसका क्या होता है? स्टॉक। ये सबको मिला लो स्टॉक होता है। यानी चाहे वो रॉ मटेरियल हो बेटा, चाहे वो वर्क इन प्रोग्रेस हो, चाहे वो फिनिश्ड गुड्स हो, इन सब का जो भी गोदाम में, दुकान में माल पड़ा हुआ है, जो बिकने के लिए तैयार है या तैयार हो जाएगा, उसको आप क्या बोलते हो? स्टॉक। तो पढ़ लेते हैं। Unsold goods on a particular date is called stock. Goods remain unsold or unused in manufacturing. बताया ना, रॉ मटेरियल या वर्क इन प्रोग्रेस, उसको आप क्या कहते हो? स्टॉक कहते हो, स्टॉक कहते हो। ठीक है, चलो जी, अगला टॉपिक आता है ड्राइंग्स। ठीक है, अब बताओ ना, छोटे छोटे शब्द है, छोटे छोटे शब्द है, तो हमें समझ में आ गया गुड्स और इन्वेंट्रीज एक ही बात होती है। ठीक है ना, चलो चलो अब बात करते हैं ड्राइंग। अब ड्राइंग को समझना पड़ेगा। अब ड्राइंग को समझने के लिए पहले कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा, जो कि थोड़ा सा वियर्ड है, समझना नहीं पड़ेगा आपको, ये याद करना पड़ेगा। याद करने वाली बात क्या है कि OSR academy and Ushank Ghai are two separate legal entities. Science and Fun Ashu Ghai, Ushank Ghai are two separate legal entities. Chai Fi cafe and जो भी आपने अपने नाम से शुरू, जैसे हमने राहुल के नाम से शुरू किया था, चाय फाई कैफे और राहुल दो अलग अलग एंटिटीज हैं। समझना, मैंने ओएसआर एकेडमी में पैसे इन्वेस्ट कर रखे हैं तो वो ओएसआर एकेडमी की कैपिटल हो गई, ठीक है जी। अब मुझे बताओ, मैं सुबह जाता हूं, शाम को आता हूं वापसी घर से, ठीक है ना। मैं सुबह निकला, काम किया, रात को बच्चों को पढ़ाया। मेरा आखिरी बैच जो होता है ऑफलाइन के अंदर वो लगभग लगभग सवा आठ साढ़े आठ तक होता है। फिर वहां पे कुछ पेरेंट्स मेरा वेट कर रहे होते हैं, कुछ बच्चे डाउट ले रहे होते हैं, तो नौ बजे मैं वहां से निकलता हूँ रात के समय। यस, तो नौ बजे अगर मैं वहां से निकल रहा हूँ, मेरी बात समझो, और रास्ते में फॉर एग्जाम्पल मेरी वाइफ का मुझे व्हाट्सएप आता है कि सुनो जी आते वक्त खरबूजे ले आना, और अगर मैं खरबूजे खरीदने की औकात नहीं रख पा रहा हूँ, देखो औका-, मेरा फिर माइंड माय वर्ड्स, मैं माइंड, माइंड माय वर्ड्स समझाने का एक तरीका है बेटा, और कुछ भी नहीं है, ठीक है ना। तो मैं वो नहीं खरीद पा रहा हूँ, तो क्या फायदा मेरा सुबह निकलने का और रात को वापसी आने का और इत-, इत-, इतनी मेहनत करने का। पहला पॉइंट। दूसरा, जो फीस मेरे को बच्चों से आती है, जो फीस ओएसआर को बच्चों से आती है, वो ओएसआर की है, वो मेरी नहीं है। थोड़ा वियर्ड सुनने में लग रहा है ना, थोड़ा वियर्ड। देखो आप अभी तक सुन, सोच रहे थे एक आम आदमी की तरी-, तरीके से, लेकिन अब आप अकाउंटेंट के तरीके से, तो लीगली, लीगली देखो मुझे पता है वो अकेडमी में कोई पैसा नहीं छोड़ता, सारा घर लेकर आता हूं भाई, लेकिन लीगली या accounts के पॉइंट ऑफ व्यू से देखोगे तो वो पैसा ओएसआर एकेडमी का है। और अगर मैं उस ओएसआर एकेडमी के ड्रॉअर में से, गल्ला वर्ड पता है ना, गल्ले से ड्रॉअर में से अगर 500 का नोट निकाल लेता हूं, क्योंकि बीवी ने कहा खरबूजे लेकर आना, बेटी ने कहा है ट्राइमैक्स पेन लेकर आना, तो मैं क्या करता हूं वो 500 रुपए निकाल लेता हूं, तो वो मेरी क्या हो गई, ड्रॉइंग हो गई। मैं हर रोज अपनी कैपिटल अप्रिशिएट कर रहा हूं अपनी मेहनत से। मैं हर रोज जाकर अपनी मेहनत से, अपने काम से अपनी कैपिटल क्या कर रहा हूं, अप्रिशिएट कर रहा हूं। समझ रहे हो? रोज के ऑपरेशन से एक मालिक, एक प्रोपराइटर, प्रोपराइटर कहते हो ना मेरे को, डायरेक्टर कहते हो, तो मैं डायरेक्टर या प्रोपराइटर जाता है, फाउंडर जाता है, को फाउंडर जाता है, मेहनत करता है, दिमाग लगाता है, फिजिकल एक्टिविटीज करता है और फिर अपने कैपिटल इंक्रीज करता है। कैपिटल बढ़ाएगा, लेकिन बीवी बच्चों को भी तो पालना है, तो उनकी फरमाइश पूरी करने के लिए, पर्सनल नीड के लिए जो मैं बिजनेस से पैसे निकाल लेता हूं उसको बोलते हैं ड्राइंग। अब मेरी बात समझना, मैंने बिजनेस के ड्रॉर में से 500 रुपए निकाले वड़ा पाव खाने के लिए। वड़ा पाव किसके खाने के लिए? जितने मेरे क्लाइंट्स हैं जो ऑफिस में आ रखे हैं उनको खिलाने के लिए मैंने 500 रुपए का वड़ा पाव मंगा लिया। समझ रहे हो? तो वो, वो मेरी ड्राइंग नहीं है, क्योंकि वो मेरा पर्सनल नीड नहीं है। वो मेरा पर्सनल नीड के लिए मैंने नहीं किया, वो बिजनेस को चलाने के लिए, क्लाइंट को खुश रखने के लिए मैंने किया। हम ओएसआर एकेडमी के बच्चों को भी पार्टी देते हैं। अब पार्टी देते हैं तो वह पैसा लगता है, दो ढाई लाख रुपए, 3 लाख रुपए लगता है। अब वो 3 लाख रुपए मेरा पर्सनल खर्चा नहीं है, वो इंस्टीट्यूट को चलाने का एक खर्चा है।
उनको खुश करने के लिए एक खर्चा है, मेरी बात समझो। लेकिन अगर वही मैं पांच सौ रुपए विड्रॉ कर रहा हूं, वही वड़ा पाव अपने घर ले आया, अपनी माँ को खिलाया, अपने भाई को खिलाया, अपनी भाभी को खिलाया, अपने बच्चों को खिलाया, मैंने खुद भी खाया, घर आकर वो क्या होगी बेटा मेरी ड्राइंग। तो ड्राइंग कुछ नहीं है, या तो अमाउंट या गुड। अब देखो गुड की बात क्या है, अब मुझे बताओ, एक मुझे बताओ, एक समोसे वाला है, उसके घर में समोसे कहां से जाएंगे? अरे अपनी दुकान से जाएंगे। एक दूध वाला है, उसके घर में दूध कहां से जाएगा? अपनी दुकान से जाएगा। एक भैंस से दूध निकालता है और लोगों को बेचता है, उसके घर में दूध कहां से आता होगा? अरे अपनी ही भैंस से आता होगा, जो उसका खुद का गुड्स है। हाँ या ना? जो फर्नीचर वाला था उसके घर में बेड टूट जाए तो बेड लेने के लिए पैसे कहां से आएंगे? पैसे तो हैं उसके पास, लेकिन बेड कहां से आएगा? पड़ोस की दुकान से लेगा क्या? अरे भाई वो अपनी दुकान से लेके जाएगा। तो या तो आप पैसा विड्रॉ कर ले, कौन? मालिक, मालिक और कोई नहीं। मालिक गल्ले में से पैसा निकाल ले क्योंकि घर में खर्च करना है, राशन डालना है, बच्चों की स्कूल की फीस, वाईफाई, घर का वाईफाई का खर्चा, घर का बिजली का बिल, समझ रहे हो, वाइफ को कुछ सामान चाहिए उसके लिए, माँ को कोई सामान चाहिए उसके लिए, घूमने जाना है, वेकेशंस पे जाना है। अभी मैं वेकेशन पे गया तो मैंने जो पैसे खर्चे वो मेरे पर्सनल नीड के थे, उससे बिजनेस का कोई फायदा नहीं होने वाला। बात समझ आ गई? तो अमाउंट या good withdrawn by the owner for his or her personal use is called drawing. और ये हमारी कैपिटल क्या कर देता है? कम कर देता है। इसलिए कहा जाता है जब आप बिजनेस में काम करते हो तो आपकी कैपिटल बढ़ती है, मोस्ट ऑफ द टाइम आपकी कैपिटल बढ़ती है। जितना मैं पढ़ा रहा हूं बच्चों को उससे मेरी कैपिटल बढ़ेगी। अगर मैं उसमें से कुछ पैसा विड्रॉ कर लूंगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि मेरी कैपिटल बढ़ ज्यादा रही है और विड्रॉ मैं कम कर रहा हूं। लेकिन उल्टा कर दो, कैपिटल बढ़ ज्यादा, मतलब कैपिटल बढ़ी सौ रुपए से, आप डेली विड्रॉ कर रहे हो डेढ़ सौ रुपया, बढ़ी सौ, डेढ़ सौ, सौ, डेढ़ सौ, सौ, डेढ़ सौ, तो भैया क्या होगा? एक दिन ऐसा आएगा मेरी कैपिटल कम हो जाएगी। समझ में आ रही है बात? तो आपको याद है मैंने बताया था अठारह हजार पांच सौ शुरू किया था, तो मैं घर कम लेके जाऊं, घर तो तब भी चलाना था यार, घर तो तब भी चलाना था मुझे, तो मैं घर पे कम लेके जा, घर में मैं कंजूसी से काम करता था, समझ रहे हो? तो मैं, मेरी कैपिटल बढ़ रही थी, मेरे पास बच्चे आ रहे थे पढ़ने के लिए, मुझे फीस दे रहे थे, लेकिन उस फीस में से कम पोर्शन में घर लेके जाता था और ज्यादा पोर्शन में बिजनेस में ही री इन्वेस्ट कर देता था। आज भी ऐसा ही होता है, ओएसआर का सारा पैसा मैं घर लेकर आ तो जाता हूं, मतलब वैसे, लेकिन वो पैसा है किसका? ओएसआर का। तो मैं उसमें से कुछ पैसा अपनी ड्राइंग रख लेता हूँ, क्योंकि घर भी चलाना बहुत जरूरी है, ऐशो आराम भी बहुत जरूरी है, इसलिए तो काम कर रहा है बंदा, क्यों करेगा काम? और बाकी पैसा मैं बिजनेस में ही री इन्वेस्ट कर देता हूँ। इसलिए हमारा बिजनेस बढ़ रहा है, हमारी कैपिटल बढ़ रही है, ओएसआर अकेडमी या science and fun बड़ा होता जा रहा है, ठीक है ना। ओएसआर अकेडमी के एसेट्स, science and fun के एसेट बड़े होते जा रहे हैं। तो ड्राइंग बड़ा इंपॉर्टेंट सा एक छोटा सा टॉपिक है। वैसे तो देखो सिंगल लाइन में भी समझाया जा सकता था, लेकिन मैं आपको डीप नॉलेज देना चाह रहा था कि जो ड्रॉर से पैसा निकाला मालिक ने अपने पर्सनल यूज के लिए, जो दुकान से उसने सामान निकाला अपने पर्सनल नीड के लिए, उसको आप क्या बोलोगे? ड्राइंग। ये हमेशा कैपिटल में से क्या हो जाता है बेटा? डिडक्ट हो जाता है। ये याद रखना, बाकी हम इसको न्यूमेरिकल्स जब भी करेंगे तो कराएंगे आपको। Got it, got it.
अब भैया सीरीज शुरू हो गई है, अब ध्यान समझना, ये एक शब्द नहीं है, कई शब्द हैं। जैसे आ गया परचेजेस। अगर मैं आपसे पूछूं कि व्हाट इज परचेज, कि परचेज क्या होता है, तो परचेज का मतलब आप बोलोगे सर खरीदना होता है। देखो अंग्रेजी का शब्द तो यही है ना, खरीदना, बिल्कुल सही है। अब जैसे ड्राइंग का इंग्लिश का वर्ड था भैया ड्रॉ करना, लेकिन यहाँ पर थोड़ा अलग हो गया। तो यहाँ पर ये परचेजेस का मतलब क्या होता है, खरीदना। लेकिन इंग्लिश में कुछ भी खरीदना इज परचेज, लेकिन accountancy में सिर्फ गुड्स को खरीदना इज परचेज। परचेज अकाउंट के अंदर सिर्फ purchases means purchase of goods और रॉ मटेरियल फॉर रीसेल और फॉर मैन्युफैक्चरिंग ऑफ गुड्स। जब चाय फाई कैफे दूध खरीद रहा है, अदरक खरीद रहा है, इलायची खरीद रहा है, चाय पत्ती खरीद रहा है, कुल्हड़ खरीद रहा है, ब्रेड खरीद रहा है, म्यूनिस खरीद रहा है, वेजिटेबल्स खरीद रहा है, या पेप्सी डायरेक्ट खरीद रहा है, मैगी का पैकेट खरीद रहा है, पिज्जा बेस खरीद रहा है, ये सारा क्या उसका परचेजेस है। ये सारा का सारा क्या है बेटा, उसका परचेजेस है। क्या चाय फाई कैफे एसी भी खरीदेगा? हाँ जी खरीदेगा। क्या चाय फाई कैफे फ्यूचर में और चेयर्स और टेबल भी खरीदेगा? खरीदेगा, लेकिन वो परचेज अकाउंट के अंदर नहीं आएगा। परचेज अकाउंट, परचेजेस जो होती है, purchase is nothing but the purchase of goods only, चाहे वो रॉ मटेरियल हो चाहे वो फिनिश्ड गुड्स हो। समझ रहे हो आप जिसका व्यापार कर रहे हो। अब मुझे बताओ, आपके आसपास ऐसी कोई बहुत सारी दुकानें होंगी जहां पर कूलर, एसी, टीवी, फ्रिज मिलता होगा, तो वो मैन्युफैक्चर नहीं कर रहा, तो वो वोल्टास कंपनी से, सैमसंग कंपनी से, एलजी कंपनी से, ओ जनरल से एसी खरीदता होगा और आगे लोगों को बेचता होगा, तो वो उसकी परचेज है। वो उसकी क्या है, परचेज। लेकिन उसकी दुकान में एक टेबल भी होगी, मान लो वो टेबल खरीदता है तो वो उसकी परचेज नहीं है। इंग्लिश वाला परचेज तो है, लेकिन accountancy वाला परचेज अकाउंट में नहीं आएगा। परचेज अकाउंट की लिस्ट के अंदर सिर्फ वही आइटम आएंगी जिसका आप व्यापार कर रहे हो। बात समझ में आ गई? ठीक है जी। The purchase purchases include both cash and credit purchase of goods. तो परचेज का मतलब है ऑफ गुड्स ओनली, ये बात ध्यान रखना। सिर्फ गुड्स की परचेज को आप क्या बोलोगे, परचेज, चाहे वो फिनिश्ड आइटम आप खरीद के आगे बेच रहे हो या रॉ मटेरियल जिसको मैन्युफैक्चर करके आगे बेचोगे, ठीक है ना। अब ये दो प्रकार की, अब ये दो प्रकार की, तो जो हमारी परचेजेस है ये समझने वाली बात है, ये दो प्रकार की है, एक है कैश परचेज और एक है क्रेडिट। फिर वही बात आ गई ना, क्रेडिट मतलब भैया आपने उधार में, जैसे आपने वहां पर एक व्यक्ति से उधार में शाम से माल खरीदा था, ये याद है ना आपको। तो अगर आप कैश में खरीदते हो, देखो सिंपल सी बात है, आप जाते हो खारी बावरी जाते हो, आप कहीं पर भी एक होलसेल मार्केट में जाते हो और वहां से चाय पत्ती उठा लेते हो। आपने उसको कहा कि भैया ये ले एक, एक लाख रुपए और चाय पत्ती दे दे, पैसे दिए, चाय पत्ती घर ले आए, कोई टेंशन वाली बात है नहीं। लेकिन अगर मैं किसी से उधार में चाय पत्ती खरीद के आता हूं तो उसका और मेरा एक रिश्ता बन जाता है।
बनता है कि नहीं बनता? उसको मेरा नाम याद रखना पड़ेगा, मुझे भी उसका नाम याद रखना पड़ेगा। या जब हम किसी से उधार लेते हैं, उधार में माल खरीदते हैं, सॉरी, जब भी हम किसी से उधार में माल खरीदते हैं तो मुझे मेरे कंधों पे एक बोझ पैदा हो गया और उस बोझ का एक नाम होगा। मुझे श्याम को पैसे देने हैं, मुझे मोहन को पैसे देने हैं, मुझे रोहित को पैसे देने हैं, क्योंकि मैंने इन सबसे उधार पे माल खरीदा हुआ है। तो ये सारे मेरे एक रिश्तेदार बन चुके हैं, एक रिश्ता बन चुका है इनके और मेरे बीच में, बातचीत शुरू हो जाएगी। और ऐसे रिश्तों को बोलते हैं बेटा हम क्रेडिटर। एक बच्चा बड़ा उतारू था कमेंट सेक्शन में, सर इसका मतलब बता दो। कुछ नहीं है बेटा, जब आप किसी उधार पे माल खरीदोगे, जैसे शाम से खरीदा था तो शाम को हम शाम नहीं बोलेंगे, शाम को हम क्रेडिटर बोलेंगे। क्या बोलेंगे? क्रेडिटर। ये वो बंदा होता है, ये मेरी जनरली मेरी करंट लाइबिलिटी होती है, ये वो बंदा होता है जिससे हमने उधार पे माल खरीदा होता है, जिसको इन शॉर्ट टर्म यानी तीन चार महीने के अंदर हमको इसको पैसे वापस करने होते हैं। ठीक है जी। हर दुकानदार उधार पे माल खरीदता जरूर है, ऐसा कोई दुकानदार नहीं है जो उधार पे माल ना खरीदता। वैसे मैंने तो नहीं देखा, जितने भी बड़े बड़े बिग बाजार की बात कर लो, राज मंदिर की बात कर लो, मल्टी स्टोर्स मॉल्स की बात कर लो, स्टोर 99, बहुत बड़े बड़े ब्रांड्स हैं, आपने नाम सुना होगा, ये सब पीछे से माल में ये क्या खरीदते हैं बेटा, कैश में भी खरीदते हैं लेकिन उधार पर भी खरीदते हैं। माल बिकता है नहीं बिकता, एक छोटे से टर्म के बाद वो पैसा वापसी कर देते हैं। तो अब फॉर, फॉर एग्जाम्पल चाय फै कैफे ने दस लोगों से उधार पे माल खरीदा हुआ है, राम, श्याम, मोहन, सोहन, राहुल, मतलब बहुत बहुत लोगों से माल खरीदा हुआ है। तो कलेक्टिवली ये सारे मेरे क्या हो गए, क्रेडिटर्स हो गए। क्या हो गए? क्रेडिटर, क्योंकि मुझे इनको क्या देना है, पैसा देना है, क्योंकि मैंने इनसे उधार पे माल खरीदा था। बात समझ में आ गई है? बात समझ में आ गई है? ठीक है जी। तो क्रेडिटर एक समझ में आ गया। क्रेडिटर वो बंदा होता है जिसको मुझे पैसे देने हैं, ये मेरी लाइबिलिटी है, मेरे को पैसे देने हैं क्योंकि मैंने इसे उधार पे माल खरीदा था। ये बात याद रखना, सिर्फ माल खरीदने वाले बंदे को ही, जिससे उधार में माल खरीदा है उसी को ही आप क्या बोलोगे, क्रेडिटर बोलोगे। ठीक है जी, बात समझ में आ गई। फिर ऐसे ही आता है बेटा सेल्स। अब सेल का मतलब इंग्लिश में तो होता है कुछ भी बेचना, लेकिन जब आप किसी शोरूम के बाहर सेल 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 लिखते हो तो वो वही बेच रहा है जिसका उसका काम है। बात समझ रहे हो यार? एक गारमेंट शॉप के बाहर सेल से सेल लिखे तो उसका एसी बिकाऊ नहीं है भाई। तो यहाँ पर भी सेल का देखो, परचेज का मतलब है माल खरीदना, सेल का मतलब भी है माल बेचना, गुड्स बेचना, ठीक है ना। Sales mean sale of goods only. अब ये भी दो प्रकार की होती है बेटा। अब देखो जो हमारी सेल्स होती है ये भी बच्चों दो प्रकार की है। फिर वही कैश, आप या तो माल अपना कैश में बेच पाओगे या माल अपना उधार पर बेच पाओगे। तो फिर वही बात, अगर आप अपना माल कैश में बेच रहे हो तो, तो कोई पंगा ही नहीं है यार, तो, तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। आपने पैसे लिए और माल बेचा, सिंपल सी बात है। एक दूध वाला हूं मान लो मैं, और मेरे पास एक ग्राहक आता है, कहता है कि भैया दूध दे दो, मैंने सौ रुपए लिया और दूध दे दिया। सिंपल सी बात, तू कौन भाई, मेरे को लेना देना नहीं है तेरे से।
माल बेचा ना यार, सिंपल सी बात है, राम राम हुई, ठीक है जी भाई, बहुत बहुत बढ़िया, सही है, पापा ठीक है, भाई ठीक है, ओके, पैसा दिया, खत्म। देखो लेना देना क्या करेगा ये दूध का, समझ रहे हो। लेकिन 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 अगर क्रेडिट पर मैंने, एक बच्चा आता है, कहता है अंकल अंकल, एक दूध वाला, अंकल अंकल दो लीटर दूध दे दो। मैं कहा बेटा ये लो पैसे। कहता पापा पापा कह रहे हैं ना कल दे देंगे। तो पूछूंगा नहीं भाई किसके लौंडे हो, कहाँ से आए हो, कहाँ रहते हो। वो दिखाएगा, देखो अंकल मैं वहां रहता, अच्छा शर्मा जी के लौंडे हो, ठीक है, ये लिख लिया मैंने, रिश्ता बन गया भाई तुम्हारा और मेरा। बना कि नहीं बना रिश्ता? बोलो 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 बोलो, रिश्ता बना कि नहीं बना? अब आप मेरे कौन हो गए हो? आप मेरे कौन हो गए हो? डेटर हो गए हो। B is silent, debtor, debtor नहीं डेटर। डेटर वो बंदे होते हैं जिनसे मुझे उधार, जिन, जिनको मैंने उधार पे माल बेचा है और उनसे मुझे पैसे लेने हैं। आपके घर के नीचे किराने वाला जरूर होता है जिसका आपके साथ हिसाब चलता होगा। मेरा तो चलता है भाई यूजुअली हर एक जन जने दूध वालों के साथ और आ, किराने वालों के साथ रोज के खुले पैसे की किचकिच किचकिच के साथ क्या करते हैं, हिसाब करते हैं। आज से ना कुछ साल पहले मेरे घर में दूध वाला देने आता था, वो भैंस का दूध वो पीते थे, ठीक है ना, तो वो आता था, तो पहले पता नहीं होता था, देखो मुझे नहीं पता, with all due respect, doctors ने कहा कि भैंस का दूध इतना ठीक नहीं होता, तो आप काउ मिल्क पिया करो, ठीक है, तो we switch to cow milk, ठीक है। लेकिन फिर काउ मिल्क इजीली अवेलेबल नहीं होता था, तो फिर हमने वो थैली वाला दूध पे शुरू हो गए, ठीक है ना, मेरे हिसाब से सभी बराबर है, ठीक है, ओके डन। तो जब वो सुबह सुबह आता था ना, तो मेरे घर में पाँच बजे बेल बज जाती थी सुबह। इतना डिस्टर्ब, इतना डिस्टर्बिंग एलिमेंट था वो। सुबह सुबह आता था और कोई गेट नहीं खोलता था। कभी कभी मुझे उठना पड़ता था, कभी कभी मेरी मम्मी उठ रही है, कभी कभी आशु सर उठ रहे हैं, और पतीला लेकर एक आंख बंद से भाई दूध डाल रहे, क्या डाल रहा है पता नहीं चल रहा, उसके अंदर कम डाल रहा है ज़्यादा डाल रहा है पता नहीं, बस लेके उसको हमने फ्रिज में रखा दिया और फिर जाके सो गए। अब वो सुबह सुबह कहता था कि भैया सेवेंटी एट रुपीज़ दे दो। अबे ये सेवेंटी एट रुपीज़ कहाँ ढूंढूंगा मैं सुबह? मैं सौ रुपये का नोट देता था उसको, कहता भैया खुले नहीं है। सुबह नींद खुल गई पाँच बजे, बंदा सोए रहा रात को बारह बजे, तो बड़ा हेक्टिक सा हो गया। तो मैंने उससे बात की, मैं कहा भाई सुन, देख ना मैं कहीं जा रहा हूँ ना तू कहीं जा रहा है, या तो तू मेरे से ले ले एडवांस जो कि मैं तेरे को दूंगा नहीं, या तो ऐसा कर हर महीने का हिसाब मेरे को दे दिया कर और उसके बाद महीने महीने अपने पैसे गिन के ले लिया कर। ऐसे ही मेरा राशन वाले के साथ है। मेरा मेजर राशन तो कहीं और से आता है, लेकिन जो रोज का दूध है, ब्रेड है और बच्चों की मैगी है, चिप्स है, समझ रहे हो, कभी हींग की डब्बी खत्म हो गई, नमक थैली खत्म हो गई, तो वो नीचे से जाकर ले आते हैं, ठीक है ना, पनीर हो गया वो नीचे जाकर ले आते हैं। तो अब वो क्या करता है, महीने का हिसाब बना लेता है। अब उसकी अगर आप वो लाल कलर की किताब देखोगे ना, आपको पता है ना बही खाता बोलते हैं, तो ऐसे बहुत सारे पेजेस खुले हुए हैं। सी पाँच का आठ नंबर, सी आठ का नौ नंबर, सी बारह का ये नंबर, शर्मा जी, घई साहब, जैन साहब, आलोक साहब, समझ रहे हो, बहुत सारे डब्बे। तो वो सारे के सारे उस बंदे के लिए क्या होगा, डेटर हो गए।
समझ रहे हो? तो आज चाय फाय कैफे किसी को उधार पे माल बेच रहा है, तो वो सारे के सारे जन उसका क्या होगा, डेटर हो गए। डेटर वो शख्स होता है जिससे पैसा लेना है। क्यों? क्योंकि आपने उसको उधार पे माल बेचा था। एक सिक्के के दो पहलू है, सोचो, जिससे आप उधार पे माल खरीद रहे हो वो शख्स हो गया क्रेडिटर, और जिसको आप उधार पे माल बेच रहे हो वो शख्स हो गया आपका डेटर। बात समझ में आ गई? तो ये हमारा होता है करंट एसेट। करंट एसेट वही होता है जिसको हम चाहते हैं जल्द से जल्द पैसे में कन्वर्ट हो जाए। हम डेटर को भी चाहते हैं जल्द से जल्द पैसा दे दे, ठीक है, इसलिए इसको बोला जाता है करंट एसेट, क्योंकि ये बहुत जल्द पैसों में कन्वर्ट हो जाता है। बात क्लियर हो गई? अच्छा, अब मान लो कि डेटर पैसे लेकर भाग जाए, ऐसा भी तो हो सकता है यार। जिसको हमने कोल्ड ड्रिंक पिलाई, जिसको हमने कोल्ड कॉफी दी, जिसको हमने चाय दी, बन मस्का दिया, अपने गर्लफ्रेंड के साथ आया हुआ था, हमारा दोस्त था, हमने कहा ठीक है यार कोई बात नहीं, आज पेमेंट नहीं है, लेकिन इसकी डेट खराब नहीं होनी चाहिए। हमने उसका जो चार हजार का बिल था, हमने कहा कोई बात नहीं भाई अगली बार दे दो, एंजॉय कर। समझ रहे हो? समझ रहे हो? लेकिन वो भाग गया। मैंने ऐसे बीस लोगों को उधार दे रखा था, उसमें से चार लोग भाग गए, पैसा ही नहीं दे रहे, फोन ही नहीं उठा रहे। मैं कह रहा हूं आपको क्या लगता है ओएसआर एकेडमी जो एक ऑफलाइन सेंटर है वहां पर बैड डेट, चलो वर्ड मेरे मुंह से निकल गया, चलो बात करते हैं, क्या वहां पर लोग नहीं भागते हमारा पैसा लेकर? बिल्कुल। पेरेंट्स कहते हैं कि सर कल दे देंगे, परसों दे देंगे, तरसों दे देंगे, बच्चे की ये गलती है, पढ़ाओ यार इसको, कोई टेंशन नहीं है, माँ बाप का मेरा व्यवहार है, पैसे देंगे तो ठीक, नहीं देंगे तो भी ठीक, कोई बात नहीं, बच्चा पढ़ना चाहिए, ठीक है ना। अब वहां पर कहानी क्या आती है, वहां पर कहानी क्या आती है, पेरेंट्स डेली कोई टाइम देते हैं मेरे को, मेरे यहाँ से टीम कॉल करती है, सर आपके पैसे ड्यू हैं, आपके पैसे ड्यू हैं, वो कहते हैं ठीक है अगले महीने दे देंगे, ये वाले डेट को दे देंगे। हमने कहा कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। साल बीत जाता है, बच्चा पढ़ के निकल जाता है, ट्वेल्थ हो जाती है उसकी, इलेवंथ हो जाती है उसकी, और वो पैसे अभी तक पैसे पेंडिंग चल रहे हैं, दे ही नहीं रहे। तो एक वक्त आता है कि हमको पता चल जाता है कि वो आदमी बड़ा गंदा है, वो पैसे नहीं देगा। <clears throat> अब यहाँ गाली तो लिख नहीं सकते, डैश डेटर, <laughs> गाली थोड़ा ना लिखोगे, ये fill in the blank dash मत करना कमेंट सेक्शन में, ठीक है ना। तो डैश डेटर की जगह हम लोग लिख देते हैं बैड डेटर, गंदा डेटर। बैड डेटर की शॉर्ट फॉर्म या जनरली हम क्या लिखते हैं, बैड डेट। बैड डेट यानी गंदा डेटर, जिसको हमने उधार पे माल बेचा और लेकिन उसने हमारे को पैसे वापस नहीं किए, ऐसे बंदे को कहते हो आप बैड डेट। क्या बोलते हो? बैड डेट, ठीक है जी। तो ये आपका एक किस्म का लॉस हो जाता है। लेकिन कुछ समय बाद मान लो उन चार में से दो के सपने में माता रानी आती है, नवरात्रों के दिन चल रहे हैं, माता रानी आई सपने में कहती कि बेटा देख, तूने एक मासूम से राहुल का पैसा खाया जिसने अभी अभी चाय फाय कैफे शुरू किया है, भगवान तेरे को, मतलब भगवान तो मैं ही हूँ, खैर माता रानी हूँ, मैं तेरे को भाई बहुत गंदा श्राप देती हूँ, तो कभी फूले फलेगा नहीं, कभी तरक्की नहीं करेगा जीवन में। कहता माता रानी ऐसा मत करो, मैं भी जाता हूँ उसको चार हजार रुपये दे देता हूँ।
वो आता है आपके चाय फाय कैफे चार हजार रुपये लेकर, आप उसको बैड डेट घोषित कर चुके हो। घोषित मतलब अपनी किताबों में उसको बोल चुके हो भाई इससे पैसे, आप उम्मीद काट चुके हो, तो आपने बैड डेट मान लिया, आपने उसको काट दिया, आप उसको फोन ही करना बंद हो गए थे। आज वो अचानक आपके पास एक साल बाद पैसे लेकर आए तो क्या पैसे नहीं लोगे? लोगे यार, घर आई लक्ष्मी को कौन मना करता है? तो ऐसे पैसों को कहते हैं हम बैड डेट रिकवर्ड। बेटा मैं बिल्कुल उसी तरीके से पढ़ा रहा हूं जिस तरीके से मैं अपने पेड और ऑफलाइन पढ़ाता हूं। कोई बच्चा अगर पेड और ऑफलाइन का होगा तो यहाँ पे कमेंट में बता देगा। हाँ मेरे लेक्चर थोड़े लेट जरूर आते हैं यूट्यूब पे, लेकिन वही सेम एनर्जी के साथ पढ़ा रहा हूँ, सेम उसी तरीके उसी पैटर्न पे पढ़ा रहा हूँ। मतलब पीपीटी भी सेम है बाबू, पूछ लो कमेंट सेक्शन में बता देना पेड वाले और लाइव वाले, ऑनलाइन वाले। बट ऑब्वियस सी बात है, मेंटोरशिप जो है वो पेड बैच में मिलती है, ठीक है ना। With all due respect, there is difference between paid and YouTube is, एक तो रेगुलरिटी, वहाँ हफ्ते में तीन दिन क्लास हो रही है accounts की, बीएसटी की, इकोनॉमिक्स की, डेली क्लासेस चल रही हैं। यहाँ पर रुक रुक के लेक्चर आएंगे, लेकिन आएंगे जरूर, सिलेबस खत्म जरूर होगा, ये मेरा वादा है, ठीक है ना। थोड़ा लेट हो सकता है, आपका यूटीपीटी है, थोड़ा आगे पीछे करना पड़ेगा आपको, गॉट it. तो पहले आया, देखो पहले मैंने उसको उधार पे माल बेचा, वो मेरा बन गया डेटर, डेटर पैसे लेके भाग गया, वो बन गया गंदा डेटर, बैड डेट। एक दिन अचानक वो पैसे लेकर वापसी आ गया, तो क्या बन गया, बैड डेट रिकवर्ड। ये पूरी चेन है। अगर डेटर ही पैसे दे देता है तो ये दो स्टेजेस की जरूरत नहीं पड़ेगी, डेटर पैसे नहीं देता तो ये दो स्टेज हो सकती है। गॉट it, बात समझ में आ गई? परचेज समझ में आ गया, सेल समझ में आ गया। परचेज करोगे उधार में क्रेडिटर, बेचोगे उधार में डेटर, ये दो शब्द याद रखना। ये होती है मेरा करंट असेट और ये होती है मेरी करंट लायबिलिटी। जब हम माल खरीदते हैं और बेचते हैं तो दोनों में कुछ रिटर्न्स आ सकते हैं। जैसे अगर मैंने माल खरीदा, वो अच्छी क्वालिटी का नहीं था, तो मैं उसको माल क्या कर दूंगा, वापस कर दूंगा। उसको बोलेंगे परचेज रिटर्न। क्या बोलेंगे, परचेज रिटर्न। और परचेज रिटर्न का दूसरा सिनोनिम है return outward. Okay, purchase return भी बोलते हैं और रिटर्न आउटवर्ड, आपको दोनों याद करना है क्योंकि क्वेश्चन में कभी-कभी दोनों गिवन होते हैं, ये भी वर्ड गिवन होता है। तो रिटर्न आउटवर्ड कुछ नहीं है, जब आपने माल खरीदा वो अच्छी क्वालिटी का नहीं था, अप टू द मार्क नहीं था, अप टू द सैंपल नहीं था, डिफेक्टेड निकला, सड़ा गला निकला, समझ रहे हो ना। आपने किसी वेंडर से आपने खरीद लिया टमाटर, आपने पांच किलो टमाटर खरीदे, ऊपर के तीन किलो तो बहुत बढ़िया थे, नीचे के दो किलो बिल्कुल दड़े दबे हुए, गले हुए, सड़े हुए निकले। आपने उसको फोन किया, भाई देख तेरे टमाटर बड़े खराब, मैं भेज रहा हूँ आपसे। आपने अपने बच्चे को भेजा, आपने अपने किसी एम्प्लॉय को भेजा, साइकिल पे जाकर वो दो, दो किलो टमाटर दे आया वापसी। तो ये क्या हो गया, परचेज रिटर्न। ऐसे ही आपने अगर किसी को माल बेचा है तो वो भी खराब हो सकता है, डिफेक्टेड हो सकता है, तो वो माल अगर वापसी आ जाएगा तो उसको क्या बोलोगे बेटा आप, सेल्स रिटर्न, जिसका दूसरा नाम है रिटर्न इनवर्ड्स। ठीक है, सिंपल सा शब्द है। इसमें तो आपने देखा होगा, आप भी कोई माल खरीद लाते हो दुकानदार से, कहते हो नहीं मम्मी तो मना कर रही है, या भैया ये तो खराब है, ये दही एक्सपायर्ड है, कुछ भी होता है, तो हम उसको दे आते हैं वापसी, तो उसको क्या बोलते हैं बेटा, सेल्स रिटर्न। ठीक है जी, ओके।
बहुत बढ़िया, मजा आ गया, मजा आ गया आज पढ़ाकर। फिर हम बात करते हैं एक्सपेंडिचर और रिसिप्ट की। ये आखिरी के दो शब्द है, लेकिन ये बहुत विशाल शब्द है, मतलब पंद्रह मिनट लग जाएंगे दोनों को समझाने में। एक्सपेंडिचर का मतलब खर्चा होता है, वी ऑल नो दैट। जो भी हम बिजनेस में बैठकर खर्चे कर रहे हैं, जो पैसा मेरी जेब से जा रहा है बिजनेस को चलाने के लिए, उसको बोलेंगे खर्चा, ठीक है ना, समझ रहे हो ना। हम, हम अपने एज अ, अगर आपके पेरेंट्स बिजनेस में हैं तो आपको पता होगा एक बिजनेसमैन के बहुत खर्चे होते हैं। जब मैं ऑफिस जाता हूँ मैं विदाउट वॉलेट नहीं जा सकता, मुझे पता है वहां बैठते ही मेरे को कुछ ना कुछ पैसे देने ही पड़ेंगे। डेली कुछ ना कुछ एक्सपेंसेस होते हैं, मंथली कुछ ना कुछ एक्सपेंसेस होते हैं, या ईयरली कुछ, कुछ ना कुछ एक्सपेंसेस होते हैं। तो expenditure is nothing, expenditure is the amount spend और लायबिलिटी छोड़ दो, और लायबिलिटी को छोड़ दो। Acquiring asset, good service, expenditure means, मतलब ये इसके टाइप बताता हूँ, मतलब बिजनेस को चलाने के लिए पैसा चाहिए और वो खर्चे जो होते हैं उनको आप क्या बोलते हो, एक्सपेंडिचर। अब खर्चे ना तीन प्रकार के हैं। जो मेरी जेब से, बिजनेस वाले बंदे की जेब से पैसा जाता है वो तीन प्रकार से जाता है। पहला होता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, बात समझना, अभी आपको पूरा पूरा क्लियर हो जाएगा। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ये वो एक्सपेंडिचर होता है जो बिजनेस को सिर्फ चलाने के लिए खर्च करना पड़ता है, वरना बिजनेस नहीं चलेगा, बिजनेस चलना ही बंद कर देगा, कोई ना कोई रुकावटें आनी शुरू हो जाएंगी अगर ये पैसा आपने नहीं खर्चा तो। लेकिन इस खर्चे से ना तो कोई आपका नॉन करंट असेट बड़ा हो रहा है, ना ही आपकी कोई लायबिलिटी कम हो रही है। इस खर्चे से ना ही कोई नॉन करंट असेट बढ़ रहा है, ना ही कोई लायबिलिटी कम हो रही है। ऐसे खर्चों को बोलते हैं रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। मैं अपने एम्प्लॉयज को सैलरी दे रहा हूं, बिना सैलरी के बिजनेस नहीं चल पाएगा। मैं बिजली का बिल भर रहा हूं, बिना बिजली के नहीं चल पाएगा। हमारी मेड सफाई करने आती है, बिना सफाई के बिजनेस नहीं चल पाएगा। एक दिन चल जाएगा, दो दिन चल जाएगा, उसके बाद दिक्कत होनी शुरू हो जाएगी। मैं फोटोकॉपी कराता हूं, उसके बिना भी बिजनेस नहीं चल पाएगा। मेरे फोन का बिल, उसके बिना बिजनेस नहीं चल पाएगा। चाय फाई कैफे, म्यूनिस खरीदे बिना बिजनेस नहीं चलेगा, दूध खरीदे बिना बिजनेस नहीं चलेगा, रेंट दिए बिना बिजनेस नहीं चलेगा, सैलरी दिए बिना नहीं, नहीं चलेगा। आपने लोन पर पैसा ले रखा बिजनेस चलाने के लिए, उसको ब्याज नहीं दोगे तो भी बिजनेस नहीं चलेगा। आपने लोगों को कमीशन बांध रखी, भैया आप हमारे पास लोगों को भेजो खाना खिलाने के लिए, हम आपको दस परसेंट कमीशन देंगे। नहीं, आप अगर एनएसपी चले जाओ ना, मतलब रोहिणी के पास एक जगह है नेताजी सुभाष पैलेस, बहुत सारे बच्चे जानते होंगे, वहां पर जैसे ही जाओगे ना आप अंदर, तो बिल्लू हट के आसपास बहुत सारे लोग पैम्पलेट लेके खड़े होते हैं कि सर ये देखो हमारा, वो गाड़ी के बाद ऐसे घेर लेंगे कोई स्टार आया हो, ठीक है ना। आप किसी को, के, को भी अगर आप पैम्पलेट पकड़ के उसके साथ चले जाओगे ना उसके शॉप पर, तो उस बंदे की दस परसेंट कमीशन तय है।
तो दुकान वाले को उस बंदे को दस परसेंट कमीशन, सैलरी नहीं है किसी की, उस बंदे को दस परसेंट क्या देनी है, कमीशन देनी है। इसके बिना आपका बिजनेस नहीं चल पाएगा, वो इंडस्ट्री ऐसी है, बात समझ रहे हो। तो ये खर्चे, मेरा कोई नॉन, मेरी कोई चीज नहीं बन रही, मेरा कोई नॉन करंट असेट नहीं, ना ही मेरी कोई लाइबिलिटी कम हो रही है। सैलरी देने से मेरी कोई लाइबिलिटी कम नहीं हो रही, ना ही वो मेरा एसेट बन जाएगा। मैं अपने जीवन भर कितना भी अपनी प्रॉपर्टी का रेंट दे दूं, अपनी प्रॉपर्टी मतलब जिस प्रॉपर्टी में बैठा हुआ था या जहाँ पे मैंने चाय फाय कैफे खोला था, कितना भी मैं प्रॉपर्टी का रेंट दे दूं, वो प्रॉपर्टी मेरी होने वाले नहीं है। वो तो बस मेरे को एक महीने बैठने का एक हर्जाना है, एक महीना दूंगा तो बैठने देगा, अगर मैं रेंट देना बंद कर दूंगा तो मालिक आएगा बोलिए निकल जाओ यहाँ से, तो मेरा बिजनेस हैम्पर हो जाएगा। तो ऐसे खर्चों को बोलते हैं बेटा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, जिसके कुछ एग्जांपल मैं लिख देता हूं यहाँ पर। वैसे अभी हम बहुत डिटेल में बात करने वाले हैं आगे जाके। रेंट हो गया, सैलरी हो गया, इलेक्ट्रिसिटी बिल हो गया, ठीक है जी, माल खरीदना परचेजेस, ठीक है जी, परचेजेस हो गया, उसके बाद उसके बाद उसके बाद वाईफाई का बिल मान लो, ठीक है जी, और एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा। ये सारे के सारे खर्चे जो होते हैं बेटा मेरे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होते हैं। और एक खर्चा होता है बेटा कैपिटल एक्सपेंडिचर। कैपिटल एक्सपेंडिचर वो एक्सपेंडिचर होता है जिस, अच्छा ये ना जल्दी एब्जॉर्ब हो जाते हैं, जल्दी कंज्यूम होते हैं। रेंट दिया एक महीने में कंज्यूम, सैलरी दी एक महीने में कंज्यूम, अगले महीने फिर देनी है। बिजली का बिल, माल तो डेली खरीदना पड़ रहा है आपको, वाईफाई का बिल हर रोज करना, हर मतलब हर महीने पे करना पड़ रहा है, हर तीन महीने में पे करना पड़ रहा है। तो ये जल्दी जल्दी कंज्यूम होते हैं। लेकिन कैपिटल एक्सपेंडिचर वो एक्सपेंडिचर होते हैं जिससे या तो, अच्छा ये ऐसे भी नहीं होगा और ऐसे भी नहीं होगा, जिससे या तो नॉन करंट असेट बढ़ जाएगा या लाइबिलिटी कम हो जाएगी। जैसे मशीनरी खरीद लेना, ये भी एक खर्चा है ना, लेकिन उस दिन आप बड़े खुश होते हो, उस दिन आप बड़े खुश होते हो, समझ रहे हो। तो जब भी आप मशीनरी खरीद रहे हो, फर्नीचर खरीद रहे हो, लैंड खरीद रहे हो, बिल्डिंग खरीद रहे हो, तो ये सारे आपके नॉन करंट असेट को बढ़ा रहे हैं। आपने अपने चाय फाय कैफे में बड़ा माइक्रोवेव खरीद लिया, पैसा तो गया ना, खर्चा तो ये भी है, लेकिन ये खर्चा आपको आने वाले कई साल तक मदद करने वाला है और इससे आपका एक नॉन करंट असेट बढ़ गया। आपके पास बीस लाख रुपए इकट्ठे हो गए थे, आप पापा को जाके कहते हो कि पापा ये बीस लाख रुपए रख लो, आपके डेढ़ करोड़ रुपए देने थे, आज बीस लाख रुपए आपके पास आ गए। तो आज ये खर्चा करके आए हो, लेकिन इस खर्चे से आपकी लाइबिलिटी क्या हो गई है बेटा, कम हो गई है। तो ऐसे खर्चे, ऐसे खर्चे यानी purchase of, purchase of non current asset या दूसरा paying off liability, paying off, आप अपनी लाइबिलिटी जो है वो अगर पे ऑफ कर देते हो, लाइबिलिटी भी कौन सी बेटा, लॉन्ग टर्म वाली लाइबिलिटी, मतलब जो एक साल पुरानी वाली है, जो एक साल से ज्यादा वाली होती है, उसको आप पे कर देते हो, वो आपके बन जाता है कैपिटल एक्सपेंडिचर। क्या बन जाता है, कैपिटल एक्सपेंडिचर।
तो दो खर्चे होते हैं, एक होता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और एक होता है कैपिटल एक्सपेंडिचर। दोनों ही जरूरी हैं, दोनों ही जरूरी हैं, लेकिन ये बहुत कम होता है। लेकिन एक बार ही होता है, सालों साल की छुट्टी हो जाती है। इसको एब्जॉर्ब करने के लिए कई साल लग जाते हैं। मशीनरी खरीदोगे तो चार पांच साल चलेगी, एसी खरीदोगे चार पांच साल, फर्नीचर चार पांच साल, बिल्डिंग कई साल, समझ रहे हो? तो ऐसे खर्च, या उधारी पे कर दिया आपने, अपने सर पे जो नॉन करंट लाइबिलिटी थी आपकी, जो लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी थी, वो आपने उतार दी, उसमें से कुछ पोर्शन उतार दिया, वो भी क्या हो गया बेटा आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर, मोटा खर्चा। लेकिन एक ऐसा खर्चा भी होता है जो कि बहुत कम आजकल सुनने को मिलता है, वो है डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। क्या होता है बेटा? Deferred revenue expenditure. ये वो खर्चा होता है जो है तो रेवेन्यू, यानी ऐसा ही है, ये तो जैसे एक महीने छह महीने में एब्जॉर्ब हो जाता है, ये आने वाले कई सालों तक एब्जॉर्ब होगा, जस्ट लाइक कैपिटल। लेकिन इससे ना तो कोई non current non current asset बढ़ेगा, ना ही कोई नॉन करंट लाइबिलिटी कम होगी। है ये रेवेन्यू, लेकिन इसके एब्जॉर्प्शन कई सालों में होगी। इसका एकमात्र एग्जांपल है, वो है एडवर्टीजमेंट का खर्चा, huge amount spend on advertisement. मैं आप बच्चों को एग्जांपल देता हूं, मैं अपने ऑफलाइन को कहीं प्रमोट नहीं करता हूं। मैंने अभी भी अपने यूट्यूब चैनल के अंदर भी कहीं कभी भी नहीं बताया कि मेरा ऑफलाइन सेंटर कहां पर है, वहां पर एडमिशन स्टार्ट हो गए हैं, मैं कभी भी नहीं बोलता हूं, ना आशु सर बोलते हैं। कभी कभी रेयर होता है, आप देखोगे जितनी एड लोग तो स्पॉन्सर्ड एड्स चलाते हैं अपने ऑफलाइन सेंटर्स की, हमने कभी एड ही नहीं चलाई कभी। ये, ये बात गलत होगी कहना, कभी नहीं। जब मेरे 18 साल के 16 साल के ऑफलाइन, मैंने 18 साल हो गए पढ़ाते हुए, 2 साल होम ट्यूशन पढ़ाई थी, लेकिन जब मैंने आज से 16 साल 15 साल पहले, साढ़े पंद्रह साल पहले जब अपना इंस्टीट्यूट खोला था, तब मैंने दबा कर ऐड की थी। पैसा आता था मेरे पास, बच्चों को 18,500 लगाए, पैसा आया, मान लो आज 5,000 की फीस आ गई, 2,000 घर ले गया, 3,000 की ऐड चला दी, 3,000 में मैंने पैम्पलेट छपवा दिए, होर्डिंग लगवा दिए, अखबारों में ऐड दे दी, ठीक है ना, समझ रहे हो। अपने गली गली मोहल्ले में बैनर लग गए हमारे, स्कूलों के बाहर जाकर हम क्लियर बैग्स बांट रहे हैं, क्वेश्चन पेपर प्रिंट कराकर वहां बांट रहे हैं, ओएसआर अकेडमी लिखा हुआ उसके ऊपर, समझ रहे हो, पेन पेन छपवा के वहां पर बांट दिए। ये स्टार्टिंग के 2-3 साल बहुत किए, घर घर जा जाके पैम्पलेट बांटे हैं, स्कूलों के बाहर पैम्पलेट चिपका दिए, ठीक है ना, बच्चों से बातें की, फ्री काउंसलिंग दी, फ्री टीचिंग दी, लोगों को घर घर जाके सर्वे भी करवाया लोगों से, मतलब बहुत सारा पैसा खर्च किया। मान के चलते मैंने 2 लाख रुपए खर्चा इनिशियल डेज में। क्या वो मुझे आज बेनिफिट दे रहा है? बिल्कुल दे रहा है। वो 2 लाख रुपए के एडवर्टीजमेंट से अगर मेरे पास 40 बच्चे आए, तो आज जो मेरे पास 1000 बच्चा पढ़ रहा है ऑफलाइन में, तो वो 40 की वजह से ही पढ़ रहा है। क्योंकि आज मैं उन बच्चों से पूछता हूँ कि तुमको मेरे बारे में कैसे पता चला, तो पिछले 2 सालों से तो एक टर्म और सुनने को आ रही सर यूट्यूब और इंस्टाग्राम से पता चला, वो बात अलग है। लेकिन 2 साल पहले मेरे फॉर्म में एक, आप अगर ऑफलाइन स्टूडेंट भी हो या जानते हो हमारे ऑफलाइन के बारे में, तो वहां पर एक फॉर्म में एक जगह होती है जहां पर हम पूछते हैं how do you get to know about OSR academy.
तो वहां पर बच्चा एक, मैं एक सर्वे करता हूँ, कितने सालों से कर रहा हूँ, और मेरे पास इतने सारे, मतलब इस कमरे में आ जाएंगे इत, इत, इतने सारे फॉर्म्स है, इतने सारे फॉर्म्स है, मतलब शायद हजारों लाखों फॉर्म्स होंगे इतने सालों में, ऑब्वियस सी बात है, हजारों तो होंगे यार, लाखों तो चलो नहीं होंगे, हजारों तो होंगे। लेकिन उस हजारों फॉर्म में मैंने कभी भी एडवर्टीजमेंट के आगे टिक नहीं देखा, क्योंकि मेरी एडवर्टीजमेंट है ही नहीं। मैं तो इतना बड़ा दावा करता हूँ, आप मेरा एक पैम्पलेट दिखा दो, मैं आपको फ्री में पढ़ा दूंगा। इसका मतलब ये नहीं कि मैं इन फ्यूचर ऐड नहीं करूंगा, मैं ये नहीं कह रहा। लेकिन आज जो मेरे पास हजार बच्चे आ रहे हैं, वो किसी ना किसी के वर्ड ऑफ माउथ से आ रहे हैं, और वो बच्चा किसी ना किसी के वर्ड ऑफ माउथ से आया होगा, और वो बच्चा किसी ना किसी वर्ड ऑफ माउथ से आया होगा। लेकिन जो स्टार्टिंग वाला बच्चा था वो तो ऐड देख कर आया था, क्योंकि वर्ड ऑफ माउथ के लिए तो पहले किसी को तो पढ़ाना पड़ेगा ना यार। आज एक चमकीला मूवी मैं देखता हूँ फॉर एग्जाम्पल, आप बोलोगे सर चमकीला मूवी की बहुत प्रमोशन करते हो आप, भाई मेरा दिलजीत दोसांझ फेवरेट आदमी है, ठीक है ना। तो चमकीला मूवी की अगर आज मैं देखता हूँ तो मैं बोलूंगा ना अपने घर वालों का तुम भी देखो। पहला कोई, अब अब वो लोग इतनी एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं, इतना प्रमोशन कर रहे हैं, उन लोगों को इकट्ठा करने के लिए जो सबसे पहले इनिशिएट लेंगे पिक्चर को देखने के लिए, और उसके बाद word of mouth. Three idiots पहले हफ्ते चली नहीं थी, थ्री इडियट्स पहले हफ्ते चली नहीं, हमारा इंस्टीट्यूट पहले साल उतना नहीं चला, लेकिन जब उस साल मैंने उन 40 बच्चों को पढ़ाया, उनको लगा कि भाई पोटेंशियल है भाई बंदे में, ये कैसे आ गया, ये मक्खी से आया। उनको लगा कि भैया बंदे में पोटेंशियल है, यहाँ पढ़ते हैं तो नंबर आते हैं, यहाँ पढ़ते हैं तो भैया मैथ्स अच्छी हो जाती है, यहाँ पढ़ते हैं तो अकाउंट्स अच्छी हो जाती है। फिर साइंस, फिर भाई ने मेरे को ज्वाइन कर लिया, भाई भाई एक्सपेरिमेंट से पढ़ाते हैं यार, भाई फिजिक्स पढ़ाते हैं यार, केमिस्ट्री में केमिकल ले आते हैं क्लास के अंदर, आग लगाते हैं, हाइड्रोजन बॉम्ब फोड़ देते हैं। तो वो वर्ड ऑफ माउथ 40 से 100 के पास गया, लेकिन वो 40 तो एडवर्टीजमेंट से आए। वो खर्चा मुझे आज भी फायदा दे रहा है, उसको बोलते हैं deferred revenue. Not so important, अभी आप लीव कर सकते हो, ये दो खर्चे समझ लो, ये भी समझ में आ गया होगा वैसे आपको। ये अच्छा, उस एडवर्टीजमेंट से मेरा कोई एसेट नहीं बना, ना मेरी कोई लायबिलिटी कम हुई, लेकिन वो आज भी बेनिफिट दे रहा है, इसलिए बोलते हैं डेफर्ड। डेफर्ड मतलब फ्यूचर रेवेन्यू, रेवेन्यू खर्चा, ना कोई एसेट बनेगा ना कोई लायबिलिटी कम होगी, लेकिन ये खर्चे क्या होते हैं, जरूरी होते हैं। रेवेन्यू होता है बिजनेस को चलाने के लिए होता है। कैपिटल, या तो मेरा एक नॉन करंट असेट पैदा हो जाएगा या मेरी कोई नॉन करंट लायबिलिटी कम हो जाएगी। ऐसे खर्चों को कहते हैं, मोटा खर्चे को कहते हैं मेरा कैपिटल एक्सपेंडिचर और डेफर्ड मैंने आपको समझा दिया। And today's last topic is receipt. जैसे मैं खर्चे कर रहा हूं तो आपको पैसे भी मिलते हैं, ऑब्वियसली बात है यार, सिर्फ खर्चे करने के लिए मैं बिजनेस थोड़ा चला रहा हूं, तो मुझे जो पैसा मिलता है, receipt is the amount received by a firm, जो पैसा मिल रहा है। अब वो जो पैसा रिसीव कर रही है उसको बोलते हैं रिसिप्ट, अमाउंट रिसीव्ड। अब ये दो प्रकार का होता है, एक होता है रेवेन्यू रिसिप्ट, रेवेन्यू रिसिप्ट, ये ये वर्ड तो सुन लिया होगा ना तुमने, रेवेन्यू, रेवेन्यू शार्क टैंक में बता देना भैया लास्ट टाइम का रेवेन्यू कितना था, वो हमारे एक अंकल आते हैं कार देखो वाले, वो कहते हैं कि अपनी यूनिट इकोनॉमिक, उनका तो एक ही सवाल है, यूनिट इकोनॉमिक्स समझा दीजिए अपनी। तो यूनिट इकोनॉमिक्स की जो शुरुआत होती है वो सौ रुपए से होती है, मतलब कितना हम लोगों से चार्ज कर रहे हैं, ठीक है ना। तो revenue receipt is nothing but the amount received after sale of, sale का मतलब बताया था ना, किसकी सेल करते हो, गुड्स की या सर्विसेज की। जो भी आप माल या सर्विसेज बेच रहे हो और जो पैसा आपके पास इकट्ठा हो रहा है, जो भी आपकी ऑपरेशन से पैसा आ रहा है, मैं ट्यूशंस पढ़ाता हूं तो ट्यूशन से जो पैसा आ रहा है, science and fun में कोर्स पढ़ाते हैं, बच्चों को पढ़ाते हैं तो कोर्स से जो पैसा आ रहा है, वो सारी की सारी क्या बेटा मेरी रेवेन्यू रिसिप्ट। चाय फाय कैफे जब भी फूड आइटम्स या बेवरेजेस बेचेगा, चाय बेचेगा, बन मस्का बेचेगा, जो पैसा आएगा उसको बोलेंगे रेवेन्यू रिसिप्ट। ये पैसा मुझे किसी को देना नहीं है, ना ही ये मेरा कोई लायबिलिटी पैदा कर रहा है, ना ही मेरा कोई एसेट कम कर रहा है। छोड़ देते हैं, मतलब ऐसा पैसा जो आप काम करके कमाते हो, जिस चीज का आपका काम है उससे आ रहा है। एक प्रॉपर्टी डीलर की जो कमीशन आ रही है वो उसका रेवेन्यू रिसिप्ट है, समझना। एक आलू वाले के लिए आलू बेच के जो पैसा आ रहा है वो क्या आ रही है, उसकी रेवेन्यू रिसिप्ट है। लेकिन एक ये समझ में आ गया होगा, रेवेन्यू रिसिप्ट मतलब जो गल्ले में पैसा आ रहा है, दूध वाले के गल्ले में जितना पैसा जा रहा है, मिल्क प्रोडक्ट्स, मिल्क बेचकर, पनीर बेच के, दही बेच के, छाछ बेच के, रस, टॉफी, मैगी, अ, समझ रहे हो, चिप्स बेच के, जो भी एक दूध की दुकान आप इमेजिन कर पा रहे हो, किराने की दुकान को इमेजिन कर पा रहे हो, चाय फाय कैफे को इमेजिन कर पा रहे हो, जो भी जिस प्रोडक्ट बेचकर ये पैसा आता है उसको आप क्या बोलते हो, रेवेन्यू रिसिप्ट। लेकिन एक रिसिप्ट और होती है, वो होती है कैपिटल रिसिप्ट, ये बहुत कम होती है। कैपिटल रिसिप्ट क्या होती है, amount received, amount received by raising loan. मान लो आपने कोई लोन ले लिया बैंक से तो भी पैसा आएगा ना आपके पास, तो इससे आपकी नॉन करंट लायबिलिटी बढ़ जाएगी। और by selling your non current assets, कोई पुरानी मशीनरी बेच दी, पैसा आएगा, चाहे कबाड़ी से आए, चाहे प्रॉफिट में आए चाहे लॉस में, वो बात नहीं है। जो पैसा रिसीव हो रहा है मशीनरी बेचकर, बिल्डिंग बेचकर, प्लांट बेचकर, फर्नीचर बेचकर, उसको जो पैसा मिल रहा है उसको बोलोगे कौन सी लायबिलिटी, अ, कौन से आपके रिसिप्ट, पैसा तो आ रहा है ना, कैपिटल रिसिप्ट। बैंक गए, बैंक से लोन ले लिया, कैपिटल रिसिप्ट। पापा से लोन ले लिया, कैपिटल रिसिप्ट। पैसा तो आया लेकिन ये मेरा नहीं है, मुझे चुकाना है। पैसा तो आया लेकिन इसके बदले मैंने अपना एक नॉन करंट असेट बेच दिया, एक मशीनरी बेच दी, अपना कैमरा बेच दिया, अपना स्मार्ट बोर्ड बेच दिया, अपना प्रिंटर बेच दिया, तो पैसा आया। लेकिन यहां पर मैंने अपना गुड्स बेचा, मैंने अपनी सर्विसेज बेची, जो मेरा रोज का काम है। क्या मैं रोज अपने बिजनेस का एसी बेच रहा हूं? नहीं यार। क्या मैं रोज अपने बिजनेस में पड़ा हुआ फर्नीचर बेच रहा हूं? नहीं यार। टूटेगा, आउट ऑफ फैशन हो जाएगा। पहले हमारे ऑफलाइन सेंटर में व्हाइट बोर्ड लगते थे, जब मुझे लगा भाई चीज़ें चेंज हो रही हैं और हम ऑनलाइन में भी आ गए थे, तो भैया हमें हमें समझ में आ गया कि यार इसकी जगह हमें ये वाले स्मार्ट बोर्ड लगवाने पड़ेंगे। तो वो उतार के बेच दिए, आठ हज़ार का खरीदा, तीन हज़ार चार हज़ार में बेच दिया, तो चार हज़ार जो मिला वो मेरा असेट बेच कर मिला। करना पड़ता है, बेंचेस खराब होते हैं, चेंज करना पड़ता है। पुराना बेचो, लिया तो दो हज़ार का था, लेकिन आज कितने बेच दिया, दो सौ बेच दिया। कोई जो दो सौ रुपये कबाड़ी दे रहा है वो भी मेरा क्या है, कैपिटल असेट, क्योंकि मेरा असेट गया है। लेकिन जो बच्चा पढ़ा रहा है या जो दूध वाला दूध देकर पैसे ले रहा है, दूध तो जा रहा है ना, लेकिन दूध मेरा नॉन करंट असेट नहीं है, वो मेरा काम है। आलू वाला आलू बेच रहा है तो जो पैसा ले रहा है वो क्या है उसका, रेवेन्यू रिसिप्ट। लेकिन अपनी रेड़ी बेच दी उसने, अपना तराजू बेच दिया उसने, तो वो उसका क्या है, कैपिटल रिसिप्ट। समझ में आ गई ये दो बातें, समझ में आ गई? हाँ जी। तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन ये समझा दिया, रेवेन्यू और फ्रॉम ऑपरेशन यही होता है और कुछ भी नहीं होता, ठीक है ना। वो एक ही बात है, उसको आप रीड कर लेना। जो भी आप ऑपरेशन मतलब जो भी आप काम काज कर रहे हो उसे जो पैसा आ रहा है उसको आप रेवेन्यू रिसिप्ट यानी रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, एक ही बात है, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन या revenue receipt, it's all same thing, got it? ठीक है जी। इसके बाद मुझे लगता है यस खत्म हो गया आज की ये क्लास यहीं खत्म हुई। तो क्या अभी इसका और लेक्चर बाकी है? यस, एक लेक्चर और बाकी है। Basic Terms लेक्चर थ्री आएगा, मैंने कहा था। फिर दो लेक्चर्स आएंगे हमारे फाउंडेशन के चैप्टर नंबर वन के, तो बाय डिफॉल्ट आपका चैप्टर वन और चैप्टर टू भी खत्म हो जाएगा और हमारा फाउंडेशन भी क्रैक हो जाएगा। फाउंडेशन क्रैक हो गया, फिर हम न्यूमेरिकल्स पे जा पाएंगे। Got it? कैसी लगी लेक्चर, क्या एनर्जी लेवल था, मजा आया? जो भी आपका फीडबैक है आप प्लीज कमेंट में बताओ, अच्छा या बुरा। बहुत बुरा मत बोलना यार, थोड़ा लगता है यहाँ पर, ठीक है ना, अच्छा या बुरा <laughs> आप मुझे कमेंट में बताओ, इंप्रूव करने की कोशिश करूंगा। एंड जो भी आपके डाउट है वो प्लीज कमेंट में बताएं कि ताकि अगली, जैसे आज लेकर आया था डाउट्स, अगले लेक्चर के अंदर भी मैं लेकर आऊं, ठीक है जी। एंड अब लेक्चर थोड़े से फ्रीक्वेंट होने शुरू हो जाएंगे, बीएसटी और इको का भी लेक्चर आएगा और ये भी आएगा, ठीक है जी। रही बात मैथमेटिक्स की, मैथमेटिक्स बच्चे कह रहे थे सर यहाँ पर, वो बेटा science and fun nine tenth eleven twelfth channel पर, जो नाइन टेंथ इलेवंथ का चैनल है वहीं पर ही आएगा। मैथ्स यहाँ पर इस चैनल पर नहीं पढ़ाई जाएगी, इंग्लिश इस चैनल पे हाँ कुछ जेनरिक आएंगे, इंग्लिश और मैथ्स के कुछ बातें होंगी, लेकिन जो पढ़ाई है कोर मैथ्स की पढ़ाई है, इंग्लिश की पढ़ाई है, वो वहाँ होगी। अप्लाइड मैथ्स I am मतलब प्रिपेयरिंग my self कि मैं पढ़ाऊँ या ना पढ़ाऊँ, ये ना होना मैं दो लेक्चर डालूँ और फिर मुझे लगे कि यार मेरे पास तो समय ही नहीं है, तो मैं वो कमिटमेंट नहीं करना चाहता। आप देख लो हमारा नाइन टेंथ इलेवंथ वाला चैनल, हमने हमेशा जो कमिटमेंट की है वो पूरी की है, आप चेक कर सकते हो। जब भी हमने कोई भी टॉपिक शुरू किया तो उसको ख़त्म ज़रूर किया है। तो यहाँ पर मैं बस उसी में डाइसी हूँ अभी कि यार मुझे पता है कि आप लोगों की डिमांड बहुत ज़्यादा है अप्लाइड मैथ्स की, लेकिन अभी हम यहाँ पर सिर्फ accountancy पे फोकस कर रहे हैं अभी फिलहाल। हाँ, नियर फ्यूचर में we never say never, हम क्या पता मैं ही यहाँ पर अप्लाइड मैथ्स पढ़ाना शुरू कर दूँ। Got it? चलो अच्छा, डाउट्स, फीडबैक, शेयर, लाइक जरूर करना है। मिलूंगा अगले लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day.